वेल्कम मैं हूँ साक्षी और आप देख रहे हैं टुड़ीज जहां होता है इंटर्टेन्मेंट की दुनिया से टार्ट कनेक्शन बॉलिवॉड में इस समय जिस जोड़ी की श्यारी की चर्चा हो रही है वह और कोई नहीं पलकी रंबीर कपूर और आलिया भट है दोनों लंबे समय से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं वही रिशी कपूर के निधन के बाद आलिया भट पूरी तरह से रंबीर कपूर के परिवार के कड़ीब आ गई हैं दोनों अक्सर एक साथ या फिर एक दूसरे के परिवार के साथ दिखाई देते हैं। कोरोना के पहले और कोरोना के बाद ऐसी कई तस्वीर ये साम में आई हैं जो ये बताती हैं कि दोनों एक दूसरे के साथ जंदगी बिताने का मन बना चुके हैं। संजी दिला बंसाली की बहु प्रतिक्षित फिल्म गंगुबाई काठिया वारी से आलिया बढ़ खूब सूर्खियां बटो रही हैं वही बॉलिवूड आक्टर रनवीर और आलिया अपने शादी की खबरों में भी चाय हुए हैं वही दोनों ये अब अपनी अपकमिंग फिल्मों की भी चर्चा में हैं रनवीर जल्दी गल्फरेंड आलिया बट के साथ फिल्म बर्मभासर में नजर आएंगी यह फिल्म साल 2021 में रिलीज होगी इसी बीच रनवीर की नई मूवी को लेकर खबरे आ रही हैं मही पिछले कुछ दिनों से खबरे आड़ी हैं कि आलिया बट अबनीद गैंक्सर ड्रामा गंगुवाई काट्यावारी और बैजू बावरा में रनवीर कपूर की एंट्री हो सकती है कहा गया है और वो इन फिल्मों में आलिया बट के साथ रोमैंस करते दिखाई देंगे लेकिन अब आपके लिए इस खबर की सच्चाई लेकर आए हैं एक रिपोर्ट के मताबिक संजिलिया बनसाली ने अपने आने वाली फिल्म की घोश ना की थी वा फिल्म बैजु बावरा फिल्म में लीड रोल के लिए रनवीर कपूर और दिपिका पादुकौन और आलिया भट का नाम फाइनल किया गया है लेकिन अब फिल्म से जुड़े एक सूतर ने बताया कि रनवीर कपूर को बनसाली से कोई समस्या नहीं है लेकिन अब वे थोड़ी अलब फिल्म करना चाहते हैं प्रियोगात्मक फिल्म करने का उनका मूड नहीं है उनके सामने लंबा करियर है और कुछ वर्ष बाद वे इस तरह की फिल्म में करेंगे उनके पिता रिशी कपूर भी यही चाहते थे संभव है कि बंसाली और रनवीर किसी और प्रोजेक्ट के साथ जुरे लेकिन यह निकट भविश्यों में संभव नहीं है क्योंकि दोनों अभी व्यस्त हैं बता दे कि बॉलिवूड डाक्टर रनवीर कपूर काफी टालेंटिट कलाकार है और वह अपने फिल्मों में अपने काम के जरीए यह साबित कर चुके हैं रोकेट सिंग और बड़फी जैसी फिल्मों में काम कर चुके रनवीर जल्दी ब्रमास, शमशेरा, लव रंजन की आने वाली फिल्म और संदीव वांगा, रेड़ी की अगामे फिल्म आने वाली में दिखेंगे Thank you so much, keep watching for more entertainment news and update.